Friends, exercise या वर्कआउट करते टाइम एक बहुत ही कॉमन सा वर्ड यूज़ होता है, Core Engagement. आज के अपने इस वीडियो में हम डिटेल में बात करेंगे कि कोर क्या होती है, Core Engagement क्या होती है और इसका हमारी एक्सरसाइजेस पे, वर्कआउट पे, हमारी बॉडी पे क्या फ़र्क पड़ता है। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Welcome to my channel stay fit with Abhilasha. सबसे पहले हम बात करेंगे कि core kya hota hai. अक्सर लोगों को इसी चीज़ में डाउट होता है कि कोर कौन सा बॉडी पार्ट होता है। देखिए, कोर का मतलब ये नहीं होता है कि सिर्फ आपकी जो पेट की मसल्स है जो सामने दिख रही है या जो हमारे एब्स होते हैं सिर्फ ये कोर होते हैं, ऐसा नहीं है। बल्कि जो हमारे पेट की मसल्स होती हैं, हमारा लोअर एब्डोमेन होता है, हमारे ऑब्लिक्स होते हैं और जो हमारी लोअर बैक की मसल्स होती है, हमारी पेल्विक मसल्स होती है, इस सबको मिला के बनता है कोर। अब बात कर लेते हैं कि Core Engagement होता क्या है। देखिए, Core Engagement को समझने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आप खड़े हो जाइए। खड़े होने के बाद अपने पैरों को आपस में मिला लीजिए, अपनी एड़ी को, अपने जो टोज़ हैं उनको आपस में जब आप इस तरीके से मिलाएंगे तब क्या होगा, आपकी थाइस भी आपस में मिल जाएंगी। अब जब अपने थाइस को आप प्रेस करेंगे, इस तरह से फिक्स करेंगे, इस वक्त अपने पेट और बैक के जितनी मसल्स पे आप प्रेशर फील कर रहे हो इसको हम बोलते हैं कोर। जब इस तरीके से आप फिक्स करके रखोगे तो इन मसल्स पे जो प्रेशर आ रहा है और जिस तरीके से ये एंगेज आपने किया हुआ है, इसी को हम बोलते हैं Core Engagement. मैक्सिमम सारी ही एक्सरसाइज में Core Engagement का बहुत बड़ा रोल होता है। आपने कई बार जिम में देखा होगा कि जो लोग वेट लिफ्टिंग करते हैं, स्क्वाट्स करते हैं या डेड लिफ्ट करते हैं, उनमें कई बार आपने बैड नीज़ की, बैड बैक की प्रॉब्लम देखी होगी, जिसका रीज़न होता है सही तरीके से कोर को एंगेजमेंट करके एक्सरसाइज ना करना। अगर आप कोर को एंगेज करके एक्सरसाइज नहीं करोगे तब आपको आपकी एक्सरसाइज के अच्छे रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे, सही रिजल्ट्स नहीं मिलेंगे। Core Engagement बहुत ज़रूरी है। एक तरीका तो ये हो गया अपने कोर को एंगेज करने का। दूसरा, Core Engagement को बिल्कुल इजी तरीके से समझने के लिए देखिए आपको क्या करना है, बिल्कुल सीधे इस तरीके से बैठ जाएंगे। अब आपको इस तरीके से फील करना है जैसे अगर आपको बहुत तेज़ टॉयलेट का अगर प्रेशर आ रहा है और आप उस वक्त यूरिन को जैसे होल्ड करते हो, तो यूरिन को होल्ड करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, पूरी तरह से जिन अपनी मसल्स को खींच के रखते हैं, इन मसल्स को हम बोलते हैं अपने पेल्विक मसल्स। और जिस तरीके से अपने पी को हम होल्ड करते हैं काफ़ी ज़्यादा प्रेशर के टाइम पे, इस तरीके से जो हमारी बॉडी की पोजीशन बनती है और इस पोजीशन में जिस तरह से हमारे पेट की मसल्स, हमारे लोअर एब्डोमेन, हमारे बैक की मसल्स और हमारी पेल्विक मसल्स एंगेज रहती हैं, इसी तरीके से अपने कोर को, अपनी इन मसल्स को हमें एंगेज करना होता है एक्सरसाइज के टाइम पे। और जब इस तरीके से इन मसल्स का हम एंगेजमेंट बनाते हैं, इसी को हम बोलते हैं Core Engagement. इसके अलावा एक और बहुत सिंपल तरीका है Core Engagement का। इसमें आपको क्या करना है, बिल्कुल सीधे इस तरीके से बैठ जाना है। जहाँ भी आप बैठे हो इस तरह से बिल्कुल सीधे बैठ जाएंगे। सीधे बैठने के बाद अपनी नोज़ से आप डीप ब्रीदिंग कीजिए इस तरीके से, और मुंह बंद करके नोज़ से ही आपको ब्रीद आउट करना है।
जब आप डीपली ब्रीद आउट करते हो तो इस वक्त आप अपनी नेबल पे, अपनी नेबल के आसपास, अपने पेल्विक फ्लोर पे जो ये प्रेशर फील कर रहे हो, that is also core engagement. Exercise करते हुए आपको इसी चीज़ का ध्यान रखना है। इसी तरीके से अपने इन मसल्स को अगर आप एंगेज करके रखोगे तब आपको आपके एक्सरसाइज के बेटर रिजल्ट्स मिलेंगे। Core engagement की अगर आप ज़्यादा प्रैक्टिस करना चाहते हो या आपसे ज़्यादा देर तक होल्ड नहीं हो पाते हैं, ऐसे में योगासन आपकी काफ़ी हेल्प करेंगे। जैसे कि सेतुबंध आसन होता है, मूल बंध होता है, ये जो योगा पोजेज होते हैं ये आपके Core Engagement प्रैक्टिस को और एनहेंस करते हैं। इनके अलावा अगर आप प्राणायाम करते हो, ब्रीदिंग एक्सरसाइज करते हो, एब्डोमिनल ब्रीदिंग करते हो, उससे भी आपकी Core Engagement की बहुत अच्छी प्रैक्टिस होती है। अब बात कर लेते हैं कि Core Engagement क्यों ज़रूरी है। जैसा मैं आपको अभी बार बार बता रही हूँ कि जब आप Core Engagement करके अपनी एक्सरसाइजेस करते हो तब उससे आपकी एक्सरसाइज के आपको बेटर रिजल्ट्स मिलते हैं। इसके अलावा अगर आप सही से Core Engagement करते हो और उसके बाद आप एक्सरसाइज करते हो, चाहे आप अपने रेगुलर योगा पोजेस करो, चाहे आप कार्डियो एक्सरसाइज करो, स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करो या फिर आप वेट लिफ्टिंग करो, सारे ही केसेस में आपका ब्रीदिंग का सही होना और साथ ही साथ आपका Core Engagement होना बहुत ज़रूरी है। अक्सर जो लोगों को मसल स्ट्रेन की प्रॉब्लम आती है या वेट लिफ्टिंग करते हुए बैड बैक की प्रॉब्लम आती है, बैड नीज़ की प्रॉब्लम आती है, उसके लिए सबसे ज़्यादा जिम्मेदार होता है उनका गलत पॉस्चर में एक्सरसाइज करना और सही से Core Engagement ना करना। सो फ्रेंड्स, I hope कि कोर और Core Engagement से जुड़े हुए आपके सारे सवालों के जवाब आपको मिल गए होंगे। इस टॉपिक पे अगर आपका और कोई भी सवाल है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ सकते हैं। I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस तरह के हेल्थ, फिटनेस और एक्सरसाइज से जुड़े हुए वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दीजिए। अपना ध्यान रखिए, खुश रहिए, फिट रहिए। Thank you.